अखबार में एक हादिस उरक्षा विभाग ने अखबार में खाने का सामान न लेने की मुहीम शुरू की है यह कदम लोगों के स्वास्त को ध्यान में रखते हुए उठाया गया है वहीं छोटे दुकानदारों का कहना है कि अखबार के अलावा अन्य विकल्प महंगे हैं जिससे अखबार में विकल्प को हटाना फिलहाल आसान नहीं होगा फूर्ट सेफ्टी डिपार्टमेंट ने लोगों के स्वास्त को ध्यान में रखते हुए इस मुहीं के चलते दुकानदारों को भी निर्देशित किया जाएगा कि वह अखबार को बंद कर अन्य विकल्प का सहारा ले इसके साथ अखबार प्रयोग ना करने की शपत पत्र भी लिया जाएगा प्रपिंग पेपर के जैसे उप्योग कर रहे हैं और उसका एंक जब हमारी बॉड़ी में आता है तो उसके हामफुल एफेक्ट हमाले शरीप में हो सकते हैं लंबे समय में तो इसे 2016 में बैन कर दिया गया था पर अब हम इसको एक अभियान के तौर पर ले रहे हैं और जब हम इस पर काम करेंगे तो हम पब्लिक को भी अभियर करना चाहते हैं जनता को हम बताना चाहते हैं कि ऐसे पेपर में अगर उनको खाना दिया जाए कोई चीज पैकर की हैं तो आप इसी चीजें जो आपके लिए हस्वास के जानी का रखें हम क्यों लेंगे वही अगर शेहर की बात करें तो फोपाल में कई छोटी छोटी दुकाने हैं जहां पर खाने पीने की चीज़ें आज भी अगबारों में ही मिलती हैं अगबार छोटी छोटी दुकान को सस्ते में मिल जाता है ऐसे में छोटी छोटी दुकान चलाने वाले व्यापारियों का कहना है कि प्रशासन ने नियम काफी सही बनाए हैं लेकिन अगबार के अलावा अन्य विकल्प काफी महंगे हैं जिसके चलते अगबार का उपयोग बन नहीं किया जा सकता अब देखना होगा कि प्रशासन क्या विवस्था करता है जसे लोगों का स्वाथ भी ठीक रहे और दुकानदारों को नुकसान भी ना हो Tegorh University, the pioneers in skill development with focus on creating industry ready professionals Join India's premier skill-based university, Rabindranath Tegorh University आप देख रहे हैं तकल्नियोग आप देख रहे हैं तकल्नियोग